हेलो फ्रेंड्स, मैं जय, आपका vishesh gyan में स्वागत है फ्रेंड्स। और आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलेगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको टैली की कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट कीज़ बताऊंगा और साथ में ही कुछ ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा जो आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को लास्ट तक देखें और अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हम टैली को अपने पीसी में इंस्टॉल करते हैं तो उस सिचुएशन में हम क्या करते हैं कि वहां पर एक टिक लगाते हैं कि उसकी शॉर्टकट कीज यानी कि जो उसका आइकन है वो हमारे डेस्कटॉप पे आ जाए, ठीक है। अगर सपोज कीजिए कि आपके डेस्कटॉप पे उसका आइकन नहीं आया या बाय मिस्टेक आपने आइकन को डिलीट कर दिया, तो उस सिचुएशन में आप उस आइकन को कैसे लाएंगे? तो आप क्या करते हैं कि जहां पर भी आपकी टैली आपने इंस्टॉल की है वहां पर जाके उसका आइकन को कॉपी करते हैं और जाके डेस्कटॉप पे पेस्ट करते हैं। इससे फ्रेंड्स कभी तो आपकी टैली ओपन हो जाएगी, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि उसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती है, वहां से आप टैली ओपन नहीं कर पाते हैं। फिर आपको करना क्या होता है, जब भी आप ओपन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जहां पर आपने इंस्टॉल की है वहां पर जाके ओपन करना होता है। तो फ्रेंड्स मैं अभी सबसे पहले आपको बता रहा हूं कि आप जो आइकन है उसका शॉर्टकट कैसे क्रिएट करेंगे डेस्कटॉप पे। उसके बाद मैं बताऊंगा नेक्स्ट ट्रिक, वो ये होगी कि आप टैली के लिए शॉर्टकट कीज कैसे सेट करेंगे जिससे कि टैली आप ओपन कर पाएं। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हम शॉर्टकट कैसे क्रिएट करेंगे डेस्कटॉप के ऊपर। तो यहाँ पर हम राइट क्लिक करेंगे डेस्कटॉप पर और यहाँ पर न्यू का आपको ऑप्शन दिखता होगा, यहाँ पर शॉर्टकट का ऑप्शन दिखता होगा, इस पर जाएंगे। यहाँ पर देखिए हम हमें कहा जा रहा है ब्राउज करने के लिए, तो जो जिसका भी हमें आइकन, जिस भी एप्लीकेशन का हमें आइकन चाहिए होगा डेस्कटॉप पे, हम यहाँ ब्राउज पर जाएंगे, जहाँ पर भी वो इंस्टॉल होगा। जैसे वो मेरा सी ड्राइव में इंस्टॉल है, मैं वहाँ पर जाऊँगा। मे भी आप लोगों को ये ट्रिक पता हो, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होंगे, मुझे उम्मीद है कि जिन्हें इसके बारे में नहीं भी पता होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये है, इसे हम चूज करेंगे, ओके करेंगे और नेक्स्ट करेंगे और फिर वापस से फिनिश करेंगे। तो जैसे हम फिनिश करेंगे हमारे पास ये आइकन आ जाएगा। अभी मेरा ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है इसीलिए मैं इसे लास्ट फिनिश नहीं कर रहा हूँ। अब इसके बाद मैं बता देता हूँ कि जब ये आपका आइकन आ जाए तो आप यहाँ से इजीली रन कर पाएंगे अपनी टैली को। अब रही बात कि हम इसके लिए शॉर्टकट कीज़ कैसे डिफाइन कर पाएँ कि जिससे कि हम टैली को बिना टैली के आइकन पे क्लिक किए ही ओपन कर पाएँ। तो उसके लिए क्या करना होगा, आपको आइकन के ऊपर राइट क्लिक करना होगा और प्रॉपर्टीज़ में जाना होगा। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, इसका यूज़ खाली इसलिए नहीं आता है, इसका यूज़ अनदर पर्पस में भी आता है। सपोज कीजिए कि आपका आइकन डिलीट हो गया, तो उस सिचुएशन में क्या होता है कि जहां आपने इंस्टॉल किया वहां से आपको टैली ओपन करनी पड़ती है। अगर आपने उसकी शॉर्टकट कीज डिफाइन कर दी हैं तो उस सिचुएशन में आप उसे सिर्फ की प्रेस करके ही ओपन कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको शॉर्टकट कीज होती है, यहाँ पर नन लिखा होगा, आपने अगर अभी तक सेट नहीं किया तो नन लिखा होगा, तो वो आपका रिमूव नहीं होगा। बैक स्पेस से अगर आप रिमूव करना चाहेंगे तो नहीं होगा। तो आपको करना क्या है जो भी आपको शॉर्टकट कीज डिफाइन करनी है आपको एल्ट के साथ वो बटन प्रेस कर देना है। जैसे मैंने टैली है तो टी डिफाइन कर दिया है, तो उसके बाद आपका कंट्रोल ऑटोमेटिक वहाँ लिख के आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे मैं डेस्कटॉप पर, उसके बाद आपको ओके कर देना है। जैसे मैं डेस्कटॉप पर कंट्रोल एल्ट और टी प्रेस करूंगा मेरी टैली ओपन हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम प्रेस करेंगे कंट्रोल एल्ट और टी टैली को ओपन करने के लिए। टैली हमारी ओपन हो गई, आप देख सकते हैं। मैं फ़िलहाल अभी इसे मिनिमाइज कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको एक बात और बताना भूल गया। इसी तरीके से फ्रेंड्स आप भी कोई भी बटन डिफाइन कर सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या डिफाइन करना चाहते हैं टैली को ओपन करने के लिए, उसकी शॉर्टकट कीज़ क्या डिफाइन करना चाहते हैं। तो देखिए, जैसे मैंने बताया था कि प्रॉपर्टीज़ में जाके हम डिफाइन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिखता है रन का। यहाँ पर आप ये भी डिफाइन कर सकते हैं कि आप टैली को नॉर्मल विंडो में ओपन करना चाहते हैं या मिनिमाइज विंडो में ओपन करना चाहते हैं या मैक्सिमाइज्ड विंडो में ओपन करना चाहते हैं। यहाँ पर आपको एडवांस का ऑप्शन दिखता है कि जैसे आप रन एज एडमिनिस्ट्रेटर की तरह हमेशा टैली को ओपन करना चाहते हैं तो वो भी आप सेट कर सकते हैं। यहाँ पर आप टैली का आइकन भी चेंज कर सकते हैं। इवन यहाँ से आपको टैली की लोकेशन पे आप पहुँच जाएंगे। अगर आपको नहीं ध्यान में है कि कहाँ पर टैली मेरी इंस्टॉल है तो वो तो आपको यहाँ पर दिख भी रहा है, लेकिन आप डायरेक्ट पहुँचना चाहते हैं तो ओपन फाइल लोकेशन पर क्लिक करके भी आप पहुँच सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे शॉर्टकट कीज़ के बारे में। यहाँ पर देखिए, सबसे पहली जो मेरी शॉर्टकट कीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर डे बुक में। देखिए फ्रेंड्स, जब आप कोई भी एंट्रीज पास करते हैं, चाहे आप किसी भी वाउचर में पास करते हैं, अब सपोज कीजिए जैसे मैंने यहाँ पर ये एंट्री पास करके रखी है, इसका जो बिलिंग नंबर है वो तीन है, यानी वाउचर नंबर जो है वो तीन है। अब यहाँ पर अगर मुझे इंसर्ट करनी हो, यानी कि ठीक तीन नंबर वाउचर पर मुझे कोई एंट्री को इंसर्ट करना हो, यानी कि इस वाउचर को मुझे फोर नंबर करना हो, यानी कि दो और तीन के बीच में मुझे कोई एंट्री को इंसर्ट करना हो, तो उस सिचुएशन में हम इंसर्ट वाउचर का यूज करते हैं। इसकी शॉर्टकट कीज होती है एल्ट के साथ आई। वो आपको दिख भी रही होगी कि आई के नीचे आपको डैश दी हुई है, तो इसका मतलब होता है कि आप एल्ट के साथ आई प्रेस करेंगे तो आप इंसर्ट कर सकते हैं। तो जैसे देखिए मैं यहाँ पर एल्ट के साथ आई प्रेस करूंगा तो यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पर सेल का जो नंबर है वो थ्री लिख के आया है, आप देख सकते हैं। तो जहां पर भी मैं अपने इस आ, को हाईलाइट करके रखूंगा एंट्री को, ठीक उसी एंट्री की जो वाउचर नंबर होगा वहां पर ये मेरा इंसर्ट का वाउचर एंटर हो जाएगा। यानी कि मैं अगर इसमें कोई एंट्री पास कर दूं तो उस सिचुएशन में होगा क्या फ्रेंड्स कि ये मेरा फोर नंबर में कन्वर्ट हो जाएगा और तीन नंबर इसके जस्ट पहले आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इसकी जरूरत काम पड़ती है कि जब आप कोई एंट्री भूल गए हैं करना और आप उसके जस्ट पहले कोई एंट्री पास करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से पास कर सकते हैं।
क्योंकि अगर फ्रेंड्स आप नॉर्मल जाके एंट्री पास करेंगे सेम डेट को तो हमेशा वो एंट्री उसके वाउचर नंबर के बाद की एंट्री में पास होगी, उसके पहले नहीं होगी। तो उसके लिए ये इंसर्ट वाउचर होता है। और ऐड वाउचर का मतलब जस्ट सेम ही है, बस एक खाली अंतर है, वो ये है कि जैसे आप यहाँ पर अपने इसको हाईलाइट करके रखते हैं इस एंट्री को, तो अब यहाँ पर अगर आप कोई एंट्री पास करना चाहते हैं, यानी एल्ट के साथ जब आप ए प्रेस करेंगे ऐड वाउचर के लिए, तो आपका क्या होगा कि वो नेक्स्ट एंट्री पास होगी, यानी कि फोर नंबर में आ जाएगी वो एंट्री। तो उसका फायदा क्या होता है फ्रेंड्स कि जैसे आपने पाँच छः एक ही डेट में पाँच छः मतलब सात आठ वाउचर तक एंट्री पास कर दिया, आपको तीन नंबर के बाद कोई एंट्री आप भूल गए हैं पास करना, तो उस सिचुएशन में आप ऐड वाउचर का यूज कर सकते हैं, जिसकी शॉर्टकट की मैंने आपको बताई दी, एल्ट के साथ ए है। तब वो क्या होगा कि जस्ट उसके बाद की मतलब वाउचर की एंट्री पास हो जाएगी। उसी की तरह अगर आप सेम कोई एंट्री पास करना चाहते हैं, मतलब एक ही जैसी दो तीन चार पांच एंट्रीज पास करना चाहते हैं, तो एल्ट के साथ टू प्रेस कीजिए डुप्लीकेट एंट्री के लिए। जैसे अगर मैं इस पर प्रेस कर दूं तो आप देखिए यहाँ पर सारी एंट्री आ चुकी है, बस मैं एंटर एंटर करूंगा, मेरी एंट्री पास हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप देख सकते हैं सबके नीचे आपको सबका शॉर्टकट दिया हुआ है, यहाँ पर भी आपको बटन बार में भी सबका शॉर्टकट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं साइड में। अब हम आगे बात कर लेते हैं कि टैली में अगर आपको कोई भी चीज़ कॉपी करनी हो, कहीं से भी कोई भी चीज़ कॉपी करनी हो, जैसे कि टैली का पाथ हो गया जो कि कंपनी इन्फो में हम करते हैं, यहाँ पर पाथ पाथ डालने के लिए, या हम tdl फाइल डालने के लिए कुछ करते हैं, या टैली के लोकेशन जहां पर हमारी लोकेशन होती है, जैसे कि आपको पता ही होगा एफ ट्वेल्व यानी कॉन्फ़िग में अगर आप चले जाएं, डाटा कॉन्फ़िग में चले जाएं, यहाँ पर आपको टैली की लोकेशन मिल जाती है। तो अगर इससे कॉपी करना हो तो टैली में हम कॉपी कैसे करते हैं, कंट्रोल एल्ट और सी प्रेस करते हैं कॉपी करने के लिए। और उसी तरीके से अगर हमें पेस्ट करना हो तो कंट्रोल एल्ट और वी प्रेस करते हैं, तीनों बटन एक साथ प्रेस करना है तो आपका पेस्ट हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं शॉर्टकट की की। अगर आपको एक्सपोर्ट करना है कोई भी फाइल तो आप एल्ट के साथ ई प्रेस करेंगे। और फ्रेंड्स इसके साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जहां पर जैसे यहाँ पर बी हाईलाइट है, पी हाईलाइट है, एस हाईलाइट है, आर हाईलाइट है, मतलब जिस जिस पे आपको रेड रेड दिखाई दे रहा है वो उसकी शॉर्टकट कीज है, यानी कि आप वो बटन प्रेस करेंगे तो आप इजी वे में उसके अंदर एंटर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स कई लोग तो इस चीज को याद रख लेते हैं, जैसे डी प्रेस करता हूं मैं तो डिस्प्ले, उसके बाद अगर मैं तुरंत डी प्रेस कर दूं तो ये डे बुक में, तो कई लोग इस चीज को याद रख लेते हैं, सबकी शॉर्टकट कीज उसकी लिखी हुई है, तो आप अगर माइंड में याद रख लेंगे तो उस सिचुएशन में क्या होगा कि आप काम को बहुत ही इजी वे में फास्ट कर पाएंगे। यानी कि अगर एक साथ दो बार आप डी प्रेस कर देंगे गेटवे ऑफ टैली पर तो आप डायरेक्ट डे बुक में पहुंच जाएंगे। और ऐसे क्या होता है, हमें धीरे धीरे करना पड़ता है। इसी की तरह अगर हम बात कर लें नेक्स्ट टॉपिक की, तो फ्रेंड्स अब हम आ जाते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, उसकी शॉर्टकट की वी है। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हम वाउचर पे कोई एंट्री कर रहे होते हैं या कहीं पर भी मान कर चलिए आप जब लेजर क्रिएट कर रहे हैं, जब आप स्टॉक आइटम क्रिएट कर रहे हैं और वहाँ पर आप स्टॉक आइटम क्रिएट कर रहे हैं और अचानक आपको जब यूनिट डालना होता है और आपको ध्यान आता है कि मैंने तो यूनिट क्रिएट ही नहीं किया है, या इसी तरीके से आप लेजर क्रिएट कर रहे हैं वहाँ पर अगर आपको कोई और चीज़ ध्यान आ जाती है कि आपने क्रिएट नहीं किया है। इसी तरीके से जब आप वाउचर में कोई एंट्री पास कर रहे हैं और आपको याद आ जाता है कि आपने लेजर क्रिएट नहीं किया है, स्टॉक आइटम क्रिएट नहीं किया है, तो इस सारी सिचुएशन में जब आपको वहीं पर रहते हुए कोई भी चीज़ को क्रिएट करना होता है तो आप एल्ट के साथ सी प्रेस करेंगे। बस ये याद रखिए, जिस फील्ड पर आप रहेंगे उस समय उसी की विंडो ओपन होगी। जैसे अगर मैं पार्टी अकाउंट नेम में रहूं और यहाँ पर एल्ट के साथ सी प्रेस करूं तो मेरा लेजर ओपन होगा। इसी तरीके से अगर मैं नेम ऑफ आइटम में चले जाऊं तो वहां पर मेरा स्टॉक आइटम क्रिएट होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसकी शॉर्टकट की है। इसी तरीके से अगर सपोज कीजिए यहाँ पर अगर मैं कोई पार्टी सेलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे बिहार ट्रेडिंग मैंने सेलेक्ट कर ली। अब मुझे ये देखना है कि मैंने इसके अंदर क्या-क्या डिफाइन किया है, मैंने इसका एड्रेस क्या डाला है, सब कुछ मुझे देखना है और मुझे उसे रेक्टिफाइड करना है, मॉडिफाई करना है। तो मैं यहाँ से कैसे कर सकता हूँ? तो मुझे उसके लिए कंट्रोल के साथ एंटर प्रेस करना होगा। ये सभी पर लागू हो रहा है फ्रेंड्स, सिर्फ इस पर नहीं, स्टॉक आइटम पर भी यही शॉर्टकट की काम करेगी। तो कंट्रोल के साथ एंटर मैं प्रेस करूंगा और ये सिर्फ यहीं पर काम नहीं करेगी, आप बैलेंस शीट पीएल कहीं पर भी इसे ट्राई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर रहते हुए मैं उसके अंदर चला गया, यहाँ पर मैं कुछ भी चेंज कर सकता हूँ और सब कुछ देख भी सकता हूँ। अब हम बात कर लेते हैं कि जब हम कोई एंट्रीज पास करते हैं, पूरी हमने पास कर ली, उसके बाद क्या हुआ, हमें अचानक ध्यान आया बहुत ज़्यादा मतलब लेंदी एंट्री है, बहुत ज़्यादा मतलब उसमें स्टॉक आइटम्स हैं। अब अचानक ध्यान आया कि उसमें मैंने कहीं पर कोई मिस्टेक कर दी थी, आइटम गलत सेलेक्ट कर लिया, क्वांटिटी गलत डाल दी। तो हम क्या करते हैं, डिस्प्ले डे बुक में जाकर या कहीं पर भी जहां पर भी आपको वो एंट्री दिखाई देती है, अकाउंट बुक वगैरह कहीं पर भी आप जाते हैं, वहां पर उस एंट्री को वहां पर आप रेक्टिफाई करना चाहते हैं, मॉडिफाई करना चाहते हैं, तो आप उस एंट्री में जाते हैं, उसे जो भी चीज़ है उसे मॉडिफाई करके एंटर एंटर करके आप उसे एक्सेप्ट करते हैं। उसके लिए शॉर्टकट कीज है फ्रेंड, अगर उसमें क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, आप उसके लिए कंट्रोल के साथ ए प्रेस करेंगे तो आपकी वो एक्सेप्ट हो जाएगी। ये एक्सेप्ट के लिए बटन होता है कि कहीं पर भी कोई सेटिंग को भी अगर आपको एक्सेप्ट करना हो तो कंट्रोल के साथ ए प्रेस करें, कहीं पर भी अगर कोई एंट्रीज को आपको तुरंत एक्सेप्ट करना हो तो कंट्रोल के साथ ए प्रेस करें। इसी तरीके से अगर मैं बात कर लूं कि एल्ट के साथ हमें पी प्रेस करना होता है कहीं पर भी, जैसे बैलेंस शीट में हो, पीएल में हो, वाउचर में हो, तो ये प्रिंट के लिए होता है। उसी की तरह अगर एल्ट के साथ आई प्रेस करें तो फॉर प्रिंट प्रीव्यू, आप प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं प्रिंट करने से पहले। उसके बाद एंटर प्रेस करके एल्ट के साथ जेड प्रेस करें जूम करने के लिए। उसके बाद स्क्रॉल डाउन भी आप कर सकते हैं, कंट्रोल के साथ आप आ, कर्सर को आगे पीछे कर सकते हैं जो एरो का बटन होता है, या आप माउस से भी कर सकते हैं ऊपर नीचे देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर मुझे सपोज कीजिए जैसे सेल वॉचर पे हूँ अभी मैं, अगर मुझे ये देखना है कि मैंने इससे पहले कौन सी एंट्रीज पास की थी, तो मैं पेज अप या पेज डाउन प्रेस करूँगा। इससे मैंने जो अभी रिसेंटली कोई भी एंट्री पास की होगी मैं वहाँ पर पहुँच जाऊँगा। ये भी एक शॉर्टकट की है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि जब आप स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं तो वहाँ पर जो नेम लिखते हैं स्टॉक आइटम का, अगर मान के चलिए जो आप स्टॉक आइटम क्रिएट कर रहे हैं वहाँ पर एक ही जैसे कई नेम है, मतलब आपके जो आइटम्स हैं वो सारे के सारे एक ही जैसे, खाली थोड़ी बहुत चेंजिंग है, तो वहां पर हमें बार बार टाइप करना होता है। तो उसके लिए कंट्रोल के साथ आर बटन होता था जब हम पहले टैली को यूज करते थे, लेकिन ये जो लेटेस्ट वर्जन है 6.4.2 इसमें वो बटन भी काम नहीं कर रहा है, लेकिन वो शॉर्टकट कीज पहले वर्क करती थी। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जैसे यहाँ पर आपको ये सारे बटन्स दिख रहे हैं, जैसे कि डेट चेंज करनी है तो आप F2 press कर सकते हैं। इसी तरीके से किसी भी वाउचर में जाना है तो आप यहाँ पर ये सारे बटन्स जो आपको शॉर्टकट कीज दिख रही हैं, F11 के लिए फीचर, F12 यानी कॉन्फिग, और उसी के बाद टैक्स एनालिसिस देखनी है तो एल्ट के साथ आप ए प्रेस करेंगे। तो फ्रेंड्स एक बात याद रखें, जिसके नीचे सिर्फ एक डैश हो वहां पर आप एल्ट के साथ वो बटन प्रेस करेंगे, जिसके नीचे दो डैश हो वहां पर कंट्रोल के साथ वो बटन प्रेस करेंगे, और जिसके नीचे कोई डैश ही नहीं हो तो उस सिचुएशन में सिर्फ वो बटन प्रेस करके आप उस शॉर्टकट की को यूज कर सकते हैं। और फ्रेंड्स मेरे पास शॉर्टकट कीज की pdf है, ओल्ड pdf है, उसमें बहुत सारी कीज आपको वर्क नहीं करेंगी अभी 6.4.2 में, लेकिन अगर आपको चाहिए होगी तो वो आप अपनी मेल आईडी मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में देंगे तो मैं आपको वो भी प्रोवाइड कर दूंगा। इसके अलावा एक बात मैं और बता दूं कि कई लोग ये बात बोलते हैं कि हमारी जो कंपनी है उसमें डाटा ज़्यादा होने के कारण हम जब एंट्रीज पास करते हैं तो कई बार हमारी टैली अटक जाती है, स्लो हो जाती है, सही से वर्क नहीं करती है। तो मैं एक बात बता दूं कि अगर आप सिंगल यूज़र यूज़ करें, यानी कि आप कोई सर्वर वगैरह का यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इस सिचुएशन में जब आपकी फाइनेंशियल ईयर खत्म होती है तो 90% या 80% लोग करते क्या है कि पीरियड अपना चेंज कर देते हैं। उससे क्या होता है कि एक ही डाटा के अंदर आपकी कई कंपनीज क्रिएट, मतलब कई साल की मतलब डाटा उसमें रह जाती है एक ही कंपनी के अंदर। अगर आप उसे स्प्लिट कर दें, स्प्लिट के लिए मैंने अलग से वीडियो बना के रखा हुआ मेरे चैनल पर अपलोड है और इसके बारे में आपको यूट्यूब पे कई वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आप वो देख लेंगे स्प्लिट कैसे किया जाता है, तो स्प्लिट कर लें तो आपका जो कंपनी है वो अलग अलग क्रिएट हो जाएंगी, तो आपका डाटा कम रहेगा, तो कंपनी आपकी कम अटकेगी, स्लो कम काम करेगी टैली। तो आप इस ट्रिक को भी एक बार यूज करके देखें। अब आ जाइए हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट ट्रिक के बारे में, यानी नेक्स्ट शॉर्टकट की इसके बारे में। वो ये फ्रेंड्स, जैसे यहाँ पर देखिए कैंसिल वगैरह के लिए तो मैंने बता ही दिया था कि क्या होता है कि कैंसिल अगर किसी वाउचर को करना है तो एल्ट के साथ एक्स प्रेस करना है, डिलीट करना है तो एल्ट के साथ डी प्रेस करना है। अब सपोज कीजिए कि मुझे सारे वाउचर्स को यहाँ पर डिलीट करना है, तो मैं क्या करूँगा, सेलेक्ट ऑल करूँगा और यहाँ पर एल्ट के साथ डी प्रेस कर दूंगा तो मेरे ये सारे जो वाउचर्स है डिलीट हो जाएंगे। अगर सपोज कीजिए मुझे यहाँ पर एक एक करके सेलेक्ट करना हो, जैसे यहाँ पर देखिए ये मैंने पूरा सेलेक्ट कर लिया था, लेकिन मैंने स्पेस यहाँ पर जो आपको दिख रहा है स्पेस शॉर्टकट की है इसकी स्पेस बटन, अगर आप स्पेस बटन प्रेस कर देंगे वहाँ पर हाईलाइट करके, यानी वहाँ पर अपने इसको रख के आप स्पेस बटन प्रेस कर देंगे तो वो आपकी जो आपने डिलीट करने के लिए उसे सेलेक्ट किया है वो अनसेलेक्ट हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, उसी तरीके से अगर मानकर चलिए मुझे ये लाइन को रिमूव करना है कि यहाँ पर ये लाइन दिखाई नहीं दे, जैसे ये जो एंट्री है दिखाई नहीं दे, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर ये रिमूव लाइन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये एंट्री आपको दिखाई नहीं देगी।
आप देख सकते हैं जितनी सेलेक्ट की हुई थी एंट्रीज, जितनी भी मैंने सेलेक्ट की हुई थी सारी की सारी रिमूव हो चुकी है। फिर मैं उसे रिस्टोर भी कर सकता हूँ एक एक करके, या रिस्टोर ऑल भी कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हैं वापस आ गई। अब मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ कि जैसे हमने नरेशन कहीं पर भी हम टाइप करते हैं एंट्रीज में, तो वो अगर मुझे दूसरी एंट्री में भी पेस्ट करना है तो क्या करना होगा। तो जैसा कि मैंने बताया कंट्रोल एल्ट और सी फॉर कॉपी और control alt V for paste. तो यहाँ पर आप देखिए ये मैंने लिखा हुआ है परचेज वाउचर में मोटोरोला परचेज। ये मैं आपको सिर्फ ऐसे ही दिखा रहा हूँ कि कैसे करना होता है नरेशन कॉपी। कंट्रोल एल्ट और सी मैं प्रेस करूंगा। अब मैं आ जाऊंगा सेल्स वाउचर में। यहाँ पर आप नरेशन देख सकते हैं ब्लैंक है। आप देख सकते हैं इसी तरीके से आप भी नरेशन को कॉपी या पेस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कई बार मुझसे कई लोग पूछते हैं कि अगर मैंने एक कंपनी में कोई लेजर या स्टॉक आइटम क्रिएट करके रखा है और मैं दूसरी कंपनी में उसे फटाफट क्रिएट करना चाहता हूं तो ये कैसे हो सकता है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे अभी मैंने एक कंपनी ओपन करके रखी है, आप कंपनी इन्फो में जाएं, सेलेक्ट में जाएं, यहाँ पर सपोज कीजिए मैं इस कंपनी को भी ओपन कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद ई एस सी, एक याद रखिएगा शॉर्टकट की कि अगर आपको कहीं से भी बैक आना है तो ई एस सी जो बटन होता है आपकी कीबोर्ड पर उसे प्रेस करें और एक्सेप्ट करने के लिए एंटर आपको पता ही होगा। यहाँ पर देखिए अब मुझे क्या करना है, जैसे सपोज कीजिए मुझे लेजर मैंने जो सूरज कंपनी में क्रिएट करके रखा है वो मुझे जय कंपनी या vishesh gyan कंपनी जो यहाँ पर मैंने क्रिएट की है उसमें मुझे पेस्ट करना है, यानी कि उसमें मुझे क्रिएट करना है वही लेजर। अकाउंट इन्फो में जाऊंगा, लेजर में जाऊंगा, एल्टर में जाऊंगा, जो भी मैंने लेजर क्रिएट करके रखा है जिस कंपनी में आपने क्रिएट करके रखा है उस कंपनी को सबसे पहले देखेंगे क्योंकि वहीं से आपको कॉपी करना है दूसरी कंपनी में। अब यहाँ पर देखिए जैसे मैंने इसे ओपन कर लिया, अब मैं कंपनी यहाँ पर आपको दिख रहा होगा बटन बार पर, इस पर क्लिक करूंगा। अब मुझे जैसे यहाँ पर पहले मैं एक चीज़ आपको दिखा दूं कि ये मेरी जो कंपनी है vishesh gyan है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब मुझे ये सारी चीज़ें सूरज कंपनी में ले जानी है, तो आप देखिए मैंने सूरज कंपनी ओपन कर दी तो यहाँ सूरज नाम लिख के आ चुका है। अब मैं इसे सिर्फ एंटर एंटर करके अगर एक्सेप्ट कर लूँ तो इस सिचुएशन में मेरा ये लेजर सूरज कंपनी में भी क्रिएट हो जाएगा, यानी कि मुझे टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कोई भी चीज़ को सेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाँ, अगर स्टॉक आइटम की बात करें तो वहाँ पर सबसे पहले आपको ग्रुप और यूनिट क्रिएट करना होगा, तभी आप स्टॉक आइटम क्रिएट कर सकते हैं। नहीं तो होगा क्या कि अगर आपने ग्रुप नहीं क्रिएट किया है सेकेंड कंपनी में तो उस सिचुएशन में आपको वहां पर आगे नहीं बढ़ेगी एंट्री, आपको मतलब जब आप एंटर एंटर करके सेव करना चाहेंगे तो आगे नहीं बढ़ेगी, आपको वहां पर ग्रुप क्रिएट करने के लिए कहा जाएगा। तो आप एल्ट के साथ सी प्रेस कर करके ग्रुप क्रिएट कर भी सकते हैं, या आप एक काम कर सकते हैं कि जब आप कंपनी से कोई भी चीज़ को ट्रांसफर कराएं तो सबसे पहले ग्रुप को ट्रांसफर कीजिए, फिर यूनिट को ट्रांसफर कीजिए, उसके बाद स्टॉक आइटम को ट्रांसफर कीजिए। तो आप इस तरीके से भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आज की मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। Thank you friends.